Hi friends, once again welcome to Jx Knowledge YouTube and Facebook channel. Friends, today again we are going to learn direct indirect narration. जी दोस्तों, आज हम दोबारा डायरेक्ट और indirect narration के बारे में पढ़ेंगे और इसमें हम देखेंगे कि किसी truth और fact और act को किस प्रकार डायरेक्ट से indirect narration में बदला जाता है और इसे हम समझेंगे। और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं सो सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दे और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि मेरे नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और दोस्तों, मैं कहना चाहूँगा इस वीडियो को आप अंत तक देखें ताकि आप समझ सके और अपने स्कूल कॉलेजेस में जो direct indirect narration में कभी भी सवाल पूछा जाता है सो उसे आप आराम से सॉल्व कर सके। सो चलिए देखते हैं। सो दोस्तों, यहाँ पर हम पहले रूल नंबर वन को देखते हैं। यदि reported speech में कोई यूनिवर्सल truth यानी सर्वकालिक सत्य, प्रोवर्ब यानी कहावतें, मैथमेटिकल fact गणितिक तत्व, हिस्टोरिकल fact ऐतिहासिक तथ्य, हैबिचुअल act आदतन क्रिया या कोई मॉरलिटी नैतिकता, ऐसे सेंटेंस को जब इनडायरेक्ट में परिवर्तित करते हैं तो रिपोर्टिंग वर्ब के पास्ट टेंस में होने पर भी इसका टेंस में कोई बदलाव नहीं होता है। सो इसे आप ध्यान रखें। चलिए हम कुछ सेंटेंस को देखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। Direct narration, he said comma inverted comma के अंदर the sun sets in the west. यहां पर हम देखते हैं रिपोर्टिंग वर्ब जो है आपका पास्ट सिंपल में है और रिपोर्टेड जो स्पीच है वो आपका एक यूनिवर्सल truth है। अब यहां पर हम देखते हैं यदि ये पास्ट में है रिपोर्टिंग वर्ब, सो हम indirect narration में लिखते समय कैसे लिखेंगे एक बार देखते हैं। Indirect narration, he said inverted comma और कॉमा को हटाने के लिए दैट को लगाना है, the sun sets in the west. इसके मतलब उसने कहा कि सूर्य पश्चिम की ओर अस्त होता है। सो ये तो हमेशा होते ही रहेगा, इस कारण इस प्रकार के सेंटेंस को यूनिवर्सल truth कहा जाता है। और एक सेंटेंस को देखते हैं direct, he said comma inverted comma मैन इज मॉर्टल। तो इसे जब indirect narration में हम बदलेंगे तो ऐसा होगा, ही सेड दैट। यहाँ पर ही सेड क्यों आया? क्योंकि ये पास्ट में है तो इसमें किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं होगा। और मैन इज मॉर्टल, इंसान मरणशील है, ये भी एक यूनिवर्सल truth है। तो इन कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के जगह में हम दैट लगाएंगे और फिर जब हम इसे बदलेंगे इनडायरेक्ट में तो इसमें द मैन इज मॉर्टल हमको लिखना होगा। अब कहेंगे कि यहाँ पर दा क्यों आया? क्योंकि यहाँ पर दा इसलिए लगा क्योंकि एक मनुष्य एक पूरा ग्रुप के बारे बता रहा है, कि सब के बारे बता रहा है, इसी कारण उस बात को निश्चय करने के लिए हमने दा लगाया। तो direct, the teacher said comma inverted comma India became republic on twenty six January 1950। शिक्षक ने कहा भारत 26 जनवरी 1950 को गणतंत्र बना। इसके मतलब ये एक हिस्टोरिकल fact है। सो हम ना तो यहाँ पर reported speech में बदलाव करेंगे और ना तो हम आपका रिपोर्टिंग वर्ब में बदलाव करेंगे, क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब जो है वो ऑलरेडी एक पास्ट है, सो इसमें बदलाव नहीं होगा। और साथ में reported speech जो है वो एक हिस्टोरिकल fact है, तो उसमें भी बदलाव नहीं होगा। इनडायरेक्ट को हम जब बनाएंगे उस समय हम ऐसा लिखेंगे, indirect, the teacher said that India became republic on 26 January 1950। Next sentence को देखते हैं, direct, she said to me comma inverted comma honesty is the best policy. उसने मुझसे कहा ईमानदारी सर्वोत्तम नीति है। जब इसका इनडायरेक्ट में हम परिवर्तित करेंगे तो इस प्रकार होगा indirect narration, she told me that honesty is the best policy. हम देखते हैं कि ये एक मैथमेटिकल fact है। इसमें मैंने टोल्ड लिखा क्योंकि सेड टू का टोल्ड होता है indirect narration में। यदि आप मेरे पहले वीडियो नहीं देखे सो आई बटन में क्लिक करके आप मेरे पुराने वीडियो को देख सकते हैं जो मैं कुछ दिन पहले ही, आ, अपलोड किया हूँ, सो उसे देखिए और समझे। और एक सेंटेंस को देखते हैं, direct, he said to me comma inverted comma I go for a walk daily. उसने मुझसे कहा मैं रोज टहलने जाता हूं। सो इसका इनडायरेक्ट इस प्रकार बनेगा, he told me that he goes for a walk daily. अब यहां पर आप यदि मेरे पुराने वीडियो नहीं देखे सो एक बार आप जरूर देखिए, उसमें आपको सारे फॉर्मूला आपको पता लग जाएगा कि reported speech का आई ही में बदल जाता है, आप एक बार उस वीडियो को पूरा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। सो हमने ही लगाया और ही थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है। So third person singular number के साथ प्रेजेंट सिंपल में ई एस का प्रयोग होता है, इस कारण यहाँ पर मैंने ही गोज लिखा। सो ये एक हैबिचुअल act है। सो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको मैंने जो कुछ अभी बताया वो सारी चीज़ समझ में आ गया होगा। यदि आपको अभी तक समझ में नहीं आया है सो आपको बेस का वीडियो को देखना चाहिए, माने बेसिक वीडियो को देखना चाहिए। सो आप मेरे चैनल पे चले जाइए या आप आई बटन को क्लिक करके आप वहाँ से भी आप मेरे वीडियो को देख सकते हो, उसमें मैंने डिटेल्स बता रखा है। सो आप वहाँ से समझ लीजिए ताकि आपको डायरेक्ट से indirect Narration में बदलने में किसी प्रकार का दिक्कत ना हो। सो यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं सो सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आपको मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और दोस्तों लाइक तो बनता है, सो लाइक ज़रूर करें। आपके एक सिंगल लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम और नई नई वीडियो आप लोग के लिए बनाते रहे। सो यदि आप में कोई भी ऐसी जानकारी चाहिए सो आप मुझे कमेंट्स भी कर सकते हैं और आप जाते जाते कमेंट्स करके ज़रूर जाए कि आपको मेरे बनाया हुआ इस वीडियो कैसे लगा। नमस्कार।